आज जो वैश्विक अर्थव्यवस्था का रूप है, विश्व व्यापार का महात्म्य जिस प्रकार से बढ़ रहा है, उस कंपटीशन में अगर भारत को हमें आगे बढ़ाना है, इस वैश्विक अर्थव्यवस्था का लाभ उठाना है, विश्व व्यापार में भारत ने अपनी जगह पक्की करनी है, तो भारत के पास उत्तम से उत्तम व्यवस्था वाले बंदरों का होना बहुत जरूरी है। ये Kandla Port और आज जो चीजें वहां निर्माण हो रही हैं, एक प्रकार से कोई सोच सकता है क्या कि इतने कम समय में आज Kandla Port पूरे एशिया में प्रमुख बंदरों में उसने अपनी जगह बना ली है। पिछले एक दो साल में चाहे लिक्विड कार्गो हो, चाहे ड्राई कार्गो हो, पोर्ट सेक्टर में काम करने वाले हर कोई समझते हैं कि इसका जो ग्रोथ है वो पोर्ट सेक्टर की अर्थनीति को जानने वाले लोगों के लिए बड़ा ही सरप्राइज कर रहा है। ये अचीवमेंट किया है हमने और धीरे धीरे पोर्ट पर काम करने वाले लोगों को भी लगने लगा है, यूनियन चलते हैं, चलते रहेंगे, लेकिन मिलजुल करके अगर हम इस पोर्ट की ताकत को बढ़ाते हैं, एक ताकत है इंफ्रास्ट्रक्चर की, दूसरी ताकत है एफिशिएंसी की, ट्रांसपेरेंसी की, और उससे इतना बड़ा परिणाम देश को मिल सकता है जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। अभी नितिन जी बता रहे थे, ईरान के साथ चौबर port, उसका एक निर्णय हम लोगों ने किया है। उस port का सीधा संबंध कंडला के port के साथ आने वाला है। चाबहार port और kandla Port, इन दोनों का जुड़ना, इसका मतलब यह होता है कि विश्व व्यापार में अंगद की तरह कंडला अपना पैर जमाएगा, इतना बड़ा परिवर्तन आने वाला है। आज kandla Port को मैकेनाइज करने की दिशा में कुछ कदम उठाए जा रहे हैं। कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए 14 और 16 बर्थ के विस्तार और विकास के लिए योजना बन रही है। और बदलते हुए युग में port सिटी का कंसेप्ट, डेवलपमेंट का एक इकोनॉमिकल एक्टिविटी का एक व्यवस्था, उस दिशा में भी योजना बन रही है। ट्रांसपोर्टेशन को बल मिले और इसलिए उस प्रकार के मार्ग की रचना जो ट्रैफिक को स्मूथ करे, हिंदुस्तान के कोने-कोने में हमारा सामान तेजी से पहुंचे। जिस प्रकार से समुंदर में टर्न अराउंड टाइम, कोई जहाज आए, खाली हो या भरे और कितने दिन में आगे चला जाए, इसमें जितना समय कम लगता है उतनी एफिशिएंसी की गणना वैश्विक स्तर पर होती है। आज भारत में उस टर्न अराउंड टाइम को कम करने के लिए हमारे नितिन जी के नेतृत्व में अनेक इनिशिएटिव लिए गए हैं। इस टर्न अराउंड टाइम को कम करने में एक व्यवस्था होती है, port से बाहर निकलने के बाद आपके सारे ट्रक्स कितनी तेजी से आगे बढ़ जाते हैं। अगर आगे बॉटलनेक होगा तो टर्न अराउंड टाइम के लिए port में कितनी ही टेक्नोलॉजी हम लाएं, रुकावट बनी रहेगी। और इसलिए आपने देखा होगा कि आज कंडला पूरे Gujarat के हिसाब से देखें तो भी एक कोने में एक छोटा सा नगर, देश के हिसाब से तो ध्यान भी नहीं जाए, लेकिन आज कंडला में करीब करीब एक हजार करोड़ रुपयों के इन्वेस्टमेंट के प्रोजेक्ट आ रहे हैं।